जय हिंद दोस्तों, HAMARA BIHAR में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज है 1 सितंबर 2022 और 1 सितंबर 2022 से जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन हैं जो बिहार से जुड़े हुए हैं उसका जो डिस्कस करेंगे। और इस वीडियो में कुछ प्रश्न 31 अगस्त का भी शामिल किया गया है, क्योंकि 31 अगस्त को ज़्यादा न्यूज़ नहीं मिला था करंट अफेयर्स से जुड़ा हुआ। और इसका पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए HAMARA BIHAR HB और चैनल को ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे आपको सारे दिन का पीडीएफ मिल जाएगा। और साथ ही दोस्तों 47वीं bpsc में भी जितने प्रश्न पूछे गए थे, जिसका वीडियो अपलोड हुआ है हाल ही में, बिहार से जुड़े सारे प्रश्न जिसमें शामिल किया गया था, उसका पीडीएफ भी आज टेलीग्राम पे पोस्ट कर दिया गया है, आप लोग वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में मैंने रिवीजन का एक प्रश्न रखा है, जिसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है, तो वीडियो अंत तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में बिहार के किस जिला में पहली बार अबे मोहर धान की खेती की गई है जिसके भात में आम की खुशबू आएगी? तो दोस्तों अबे मोहर एक धान की नई नस्ल है, नया फसल है, जिसके चावल से अगर भात बनाया जाए तो उसमें आम का खुशबू आएगा, ठीक है। तो इस तरह का यह पहला धान है, तो इसका खेती शुरू किया गया है पश्चिमी चंपारण में, ठीक है। ये ऑप्शन इसका सही हो गया। तो राज्य में पहली बार इस तरह के धान की खेती पश्चिमी चंपारण जिला के मुसहरबा गांव में किया गया है, ठीक है। अब दोस्तों नाम आया है पश्चिमी चंपारण का, तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। तो पश्चिमी चंपारण जिला जो है दोस्तों ये तिरहुत प्रमंडल के अंतर्गत आता है। तो सबसे पहले हम लोग एक नज़र डालते हैं तिरहुत प्रमंडल पे। तो दोस्तों बिहार के मैप में अगर तिरहुत प्रमंडल का बात किया जाए तो ये वाला जो हरा कलर का जो क्षेत्र देख रहे हैं यही तिरहुत प्रमंडल है, जो कि बिहार की सबसे बड़ी प्रमंडल है। और इसके अंतर्गत छः जिला आता है, जो कि है पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, शिवहर, मुजफ्फरपुर और वैशाली जिला। और बिहार के मैप में अगर बात किया जाए पश्चिमी चंपारण जिला का, तो ये रहा पश्चिमी चंपारण जिला, जिसका सीमा पूर्वी चंपारण और गोपालगंज से सटता है। और इसके अलावा दोस्तों पश्चिमी चंपारण जिला जो है एक तरफ से नेपाल के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है, तो दूसरी तरफ से ये यूपी के साथ सीमा बनाता है, उत्तर प्रदेश के साथ, ठीक है। और पश्चिमी चंपारण जिला का अगर नक्शा देखा जाए तो कुछ इस तरह का दिखता है पश्चिमी चंपारण जिला। और यहाँ का प्रमुख नदी गंडक है, प्रमुख मिट्टी खादर और बांगर मिट्टी है। यहाँ की प्रमुख जनजाति गोंड जनजाति है। प्रमुख फसल का बात किया जाए तो धान, जौ, ज्वार और तेल, मसूर, ठीक है, तिल और मसूर यहाँ पे प्रमुख रूप से उगाए जाते हैं। व्यावसायिक फसलें यहाँ गन्ना, मिर्चा और मेस्तिया उगाया जाता उगाया जाता है। और यह तिरहुत प्रमंडल के अंतर्गत आता है, ये बता चुके हैं। गंडक नदी बिहार में पश्चिमी चंपारण से ही प्रवेश करती है। गंडक नदी की लंबाई बिहार में 260 किलोमीटर है।
और वाल्मीकि नगर वन्य जीव अभ्यारण्य पश्चिमी चंपारण में है, जिसका स्थापना 1978 में हुआ था। क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है। उदयपुर सरियामन पक्षी विहार पश्चिमी चंपारण में है, जिसका स्थापना 1978 में हुआ है। क्षेत्रफल के अनुसार बिहार का सबसे बड़ा जिला है पश्चिमी चंपारण। राजकुमार शुक्ल पश्चिमी चंपारण के मुरली बरहवा गांव के निवासी थे और इन्होंने महात्मा गांधी से लखनऊ अधिवेशन 1916 में मुलाकात करके चंपारण आने के लिए आग्रह किया था। चंपारण जिला में ही महात्मा गांधी के द्वारा 1917 में देश का पहला जन आंदोलन की शुरुआत की गई थी, जो चंपारण सत्याग्रह के नाम से जाना जाता है। अठारह से छियासी के बीच नील खेतिहारों में के बिहार में हुए विद्रोह का क्षेत्र चंपारण और मुजफ्फरपुर था। अगला प्रश्न है दोस्तों, बिहार के किस व्यक्ति को यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल अमेरिका के द्वारा डॉक्टर ऑफ लिटरेचर की उपाधि दी गई है? तो यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल अमेरिका के द्वारा डॉक्टर ऑफ लिटरेचर की उपाधि दी गई है बिहार के उमेश प्रसाद सिंह को। ए ऑप्शन इसका सही हो गया। उमेश प्रसाद सिंह प्राकृतिक समन्वय सेवा आश्रम तथा प्राकृतिक स्कूल के संस्थापक हैं। यह उपलब्धि उन्हें 42 वर्षों से शिक्षा तथा प्राकृतिक जीवन जीने की कला के प्रचार प्रसार के लिए दिया गया है। ठीक है, अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में स्मार्ट इंडिया हैकाथन 2022 के हार्डवेयर एडिशन में बिहार का कौन सा संस्थान विजेता बना है? तो स्मार्ट इंडिया हैकाथन 2022 के हार्डवेयर एडिशन में बिहार का एमआईटी, सी ऑप्शन इसका सही हो गया। ठीक है, मुजफ्फरपुर इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जो है यह विजेता बना है। और इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी मुजफ्फरपुर की टीम, जिसका नाम था सृजन 2.0, ठीक है, ने एक स्मार्ट डिवाइस बनाया जो मजदूर के हेलमेट और बेल्ट में लगा होगा और यह बगैर इंटरनेट के संचालित होगा। और अगर मजदूर के अगल-बगल में कोई भारी वस्तु गिरता है, जैसे मिट्टी, ईंट, पत्थर, तो मजदूर को आसानी से पता चल जाएगा। और बेल्ट का खूबी यह है कि बेल्ट में एक सेंसर लगा होगा जो कि विषैले गैस का जो लीकेज होता है खनन के दौरान उसे डिटेक्ट करेगा। और इसी डिवाइस के कारण एमआईटी मुजफ्फरपुर की टीम स्मार्ट इंडिया हैकाथन 2022 के हार्डवेयर संस्करण में विजेता बना है। अगला प्रश्न है, देश भर के वर्ष 2022 की राज्यसभा फेलोशिप के लिए चार लोगों का चयन किया गया है, तो जिसमें से बिहार के किस व्यक्ति का चयन किया गया है? तो पूरे देश में चार लोगों का चयन किया गया है 2022 के लिए राज्यसभा फेलोशिप के लिए, जिसमें बिहार के डॉक्टर रवि रंजन का चयन किया गया है। ए ऑप्शन इसका सही हो गया। डॉक्टर रवि रंजन बिहार के मुजफ्फरपुर जिला के निवासी हैं और इन्हें रिसर्च के लिए साढ़े आठ लाख रुपया दिया जाएगा। अगला प्रश्न है, हाल ही में बिहार के किस जिला के अवनीश नंदन प्रसाद का चयन एशिया कप और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 में कमेंटेटर यानी कमेंट्री करने के लिए किया गया है? ठीक है, तो दोस्तों डॉक्टर अवनीश नंदन प्रसाद जो है यह मुजफ्फरपुर जिला के निवासी हैं। सी ऑप्शन सही हो गया। और इनका चयन टी ट्वेंटी एशिया कप और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 में कमेंट्री के लिए किया गया है। और इसके अलावा दोस्तों हाल ही में बिहार के एक और व्यक्ति का चयन एशिया कप में कमेंट्री के लिए किया गया है, जो कि भागलपुर निवासी अभिषेक सानू है। ठीक है, अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में आई एनसीआरबी की वर्ष 2021 के रिपोर्ट के अनुसार अपराध दर की राष्ट्रीय औसत में बिहार को कौन सा स्थान मिला है? तो अपराध दर की राष्ट्रीय औसत में बिहार को मिला है सातवां स्थान। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। इस रिपोर्ट के अनुसार अपराध दर जहां राष्ट्रीय स्तर पर दो सौ अड़सठ अंक है, राष्ट्रीय स्तर पर दो सौ अड़सठ अंक है, वहीं बिहार यानी राज्य स्तर पर बिहार को एक सौ पचास दशमलव चार अंक मिला है। इस रिपोर्ट के अनुसार देश में सबसे अधिक पैदल चलने वाले लोगों में सड़क दुर्घटना का शिकार बिहार में होता है। अगला प्रश्न है, बिहार के किस खिलाड़ी का चयन एशिया बास्केटबॉल चैंपियनशिप के लिए इंडियन बास्केटबॉल टीम में किया गया था? तो उनका नाम है मुस्कान, बी ऑप्शन इसका सही हो गया। और यह चैंपियनशिप जो है जिसका इसका आयोजन जॉर्डन में किया गया था। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में बिहार के किसान चाची के नाम से प्रसिद्ध राजकुमारी देवी को बिहार किसान सम्मान से सम्मानित किया गया है, तो इन्हें किस वर्ष पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया था? तो 2019 में इन्हें पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया था। और हाल ही में प्रभात खबर पत्रिका के द्वारा इन्हें दोस्तों किसान सम्मान से सम्मानित किया गया, बिहार किसान सम्मान से। तो ये था इसका करंट अफेयर्स। चलते हैं रिवीजन के तरफ। तो पिछले वीडियो के रिवीजन का प्रश्न था, हाल ही में बिहार के किस व्यक्ति को राष्ट्रीय शिक्षा पुरस्कार 2022 के लिए चुना गया है? तो सौरभ सुमन और निशी कुमारी, ठीक है। तो बहुत सारे लोगों ने सही उत्तर दिया, उन सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आज का रिवीजन का प्रश्न है, हाल ही में बिहार विधानसभा के सत्रहवें अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो इसका उत्तर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है, तो फटाफट उत्तर को कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिए। तो आज के लिए इतना ही, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए तथा अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। साथ ही चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे आपको सारे वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो मिलते हैं जल्दी फिर एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय।